हेले दोस्तों वेलकम तू ग्राफिक डिजाइन टेक दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा किस तरह प्रापर तरीके से आप शर्डर स्टाक पर अपना लोगो डिजाइन या कोई भी आप इमेज अपनी अप्लोड कर सकते हैं वो भी बहुत ही अस्वान तरीके से अक्सर आप दोस्तों ने देखा होगा कि जब आप अप्लोड करते हो तो आपको एरट शोगरता है कि आपका जो और बोर्ड है कम असकम फॉर मेगापिक्सल तक होना चाहिए तो इसका सुलूशन में आपको बताऊंगा बहुत इसी है तो चलिए शूरू करते हैं दोस्तों यह लोगो है और गनेक ठीका यह मैं आपके सामने प्रोड करूंगा तो सबसे पहले आप आपने सेव एज करना है एक फाइल के अंदर तो यहां से आपने प्रीस फाइल को स्लेट करना है और यहां से जो वर्जिन है यह आपने एपियस टेंट करना है इसका बाद ओकी कर दें तो यह इस फाइल के अंदर सेव हो चुका है तो चलिए अब इसको हम अपलोड करेंगे शेटर स्टाइक को यहां से अपने इसको उठाया और शेटर स्टाइक के अंदर रख दिया ड्रह करके यहां से नेक्स्ट करेंगे यहां से रिफ्रेश करें जो भी एरर है यहां वो आपको शोगर देगा यह आप देख सकते हैं जो एरर शोगर रहा है कि the size of your artwork must be at least 4 Megapixels तो दोस्तों परशान होने के जरूरत नहीं है इसके solution मैं आपको बताऊंगा बहुत easy है तो सबसे पहले आपने एक new file create करनी है अपने अलिस्टर में जाएं और create a new file करें यहां से आपने पिक्सल स्रेट करना है और जो width और height है यह आपने 4800 by 4800 ही रखनी है और इसके बाद आप इसको create पर क्लिक कर दें और अपना logo यहां से उठा के आप इसके अंदर रख दें इसका size बड़ा कर दें और जो fonts हैं यह आप इसको create outline कर दें अब एक rectangle create करेंगे same जतना board का size है और इस पर gradient लगा कि आप इसको send back कर दें अलाइन करें पहले और फिर आप इसको arrange करके send back कर दें अब इसको save करते हैं EPS file के अंदर यहां पर मैंचन कर दें EPS अब स्लेट किया EPS file को save क्लिक किया और यहां से वर्जिन वहीं अपने select करना है EPS 10 और यह देखिए यह file save हो गई है अब दोबारह आप इसको upload करेंगे सेम उसी तरह यहां से ट्रैक किया इसको और ट्रैक करके आप यहां आक इसको छोड़ दिया कि अब देख सकते हैं 6.44 MB की यह file create हो चुकी है यहां जो file required है वो 4 Megapixel किया है तो यहां next किया तो यह file अप प्रोसेस हो रही है थोड़ा वेट कर लें यहां से आप रिफ्रेश करें यह देखे दोस्तों यह इजिली upload हो चुकी है इस पर click करें तो यह side वाले जो option है यह show हो जाएंगे यहां मैं टाइटल देना है दोस्तों यादर है जो टाइटल है आपने लंबा चोड़ा टाइटल लिखना है यहां पर कम असकम पांच words का टाइटल होने चाहिए तो यहां मैं टाइटल लेता हूँ अपने design के मताबग अब कैटेगरी जो मेरी कैटेगरी बनती है यह नेचर सेलेट करूंगा मैं और जो दूसरी है यह science ensemble और दूसरों यहां आप जो keywords है और यहां जो main इसका है यह keywords आपने कम असकम पचास keywords आप इसमें एड़ कर सकते हैं suggestions में भी आ रहे हैं तो यहां भी आप इसको क्लिक करके एड़ कर सकते हैं तो मैंने पहले से एड़ करके रखे हुई है तो मैं यहां simply just paste कर दूँगा और लांसर्मेंट पर क्लिक कर देना है बस और यह दोस्तों अफलोड हो चुकी है और यह तक्रीबन पांच गंडे के अंदर approved भी हो जाएगी उमीदे दोस्तों आपके वीडियो पसंद रहे होगी पसंद रहने के सुरत में लाइक और कमेट जरूर कीजेगा